महुआ थाना च्छेतर के हसनपूर उस्थी पंचाथ के वाट संक्या नौग में एक खेत में बिछाए गए नंगे तार के चपेट में आने से एक इवक की दर्दनाक मौत हो गई मौत के बाद परिवार में कोहरा मच गया है तथा लोगों का रो रो कर बुरा हाल है बताया जाता है कि महुआ के हसनपूर उस्थी गाउनिवासी सुरेश सिंग अपने खेत में बरबटी तोरने के लिए गए थे इस दोरान कोकिल सिंग के खेत में घोरपरास के लिए नंगे तार बिछाए गया थे जिसके चपेट में आने से सुरेश सिंग की घटना अस्थर पढ़ी मौत हो गई मौत की सूचना मिलते ही घट वाले खेत की तरफ दोरे और बिजली का लाइन कटवाया और सब को लेकर अपने घर चले आए बाद में इसकी सूचना महुआ पुलिस को दी गई सूचना मिलते ही महुआ पुलिस मौके पर पहुची और मामले की च्छान बिन कर रही है वहीं कोकिल सिंग घर छोड़ कर फरार बताय जा रहे हैं स्कुलिस में अपना खेत में मरता लेकिन हमको है भाई के मरने के कारण अपना बीच खेत में इसको तार में टान जिया जो तान नहीं काटे गात जवाब देना होगा तो अब जाके लाइन काटा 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 तब तो खाए मर गया था सब्जी लाकर बेशता था वहाँ सब्जी लाने के कड़ में अपने खेत में गया था जहां पर कटा हुआ तार गीरा हुआ था उससे करेंट लग करके उगटना पर ही मौथ हो गया गरीब परिवार से है उसे चोटे-चोटे तिन-चार लर्का लर्की है पतनी भी बहुत कमस्वास है और हम चाहते हैं कि सरकार द्वारा इनको लाब मिले और हम भी इन्हें कुछ हेल्फ कर रहे हैं जो कि बाद में फिर जर्वत पड़ेगा तो भी हम मदद करेंगे कभिरियन तोस्टी से जो पेसा बनता है वो तिन-चार रूपिया हम उनके गर्जन वजा कर दे दिये हैं